uk rao hi friends जैसा कि आप देख पा रहा है टाइटल ठीक ही पता चल रहा है कि वीडियो का टॉपिक क्या है वीडियो ड का टुपिक है फिल्यूट को हम डिफब्स करेंगे व्यूट को जाने के ऒोटा है फिल्यूट कि इसी कहते है नहि consistency का आपको आंसर इस वीडियो में मिल जाएगा अगर आप mechanical civil engineering के student है ठीक है तो आप study करेंगे या कर रहे होंगे fluid mechanics की ठीक है तो fluid mechanics को पढ़ने से पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए fluid क्या है तब ही fluid mechanics पढ़ता हैंगे ठीक है तो start करते हैं तो एक छोटी सी definition सिंपल सी definition है इसे हम इसको explain करते है अब fluid is a substance which is capable of flowing and deforms continuously under the action of shear force means fluid हो है substance है जो normal temperature पर flow होने की capability रखता है और external shear force देने पर continuously deform होता है जब तक कि shear force ना हटाया जाए ठीक है जब तक आप shear force नहीं हटाएंगे तो वो deform होते रहेंगे continuously और दूसरा क्या है कि वो capability रखते हैं फिलो होने की ठीक है वो flow हो पाते हैं वो क्या कहते हैं बहे पाते हैं वो तैर पाते हैं ठीक है अब तैरने से मतलब यह मत निकाल लेना कि लकड़ी को डाल दे जाया है नदी में पानी में तो तो इसका मतलब वो फिलीड है नहीं लाकड़ी फिलीड नहीं है मेरा कहने का मतलब है जैसे जमीन पर टैरना ठीक है बनी तेर पानी तैर ना मत बोलिए बह सकता है यह कह सकते हैं फिलो मतलब बहते हैं ठीक है ऐसे सबस्टेंज जो बह सकते हैं ठीक है चाहिए वो जमीन की बात हो चाहिए वो हमारे एट्मॉस्पेर हमारा एयर में ठीक है जैसे गैसे हैं वो क्या हमारे एट्मॉस्पेर में of shear force ठीक है तो यहाँ थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा ठीक है तो यह भी आपको लगाना पड़ेगा कि अगर shear force apply करें किसी fluid पर तो continuously deform होता है अब बोलोगे sir shear force solid mechanics में तो पड़ा था solids पर लगना था अब fluids पर भी लगेगा क्या बिलकुल लगेगा जी ठीक है तो आप यहाँ पर जान लीजिए है क्या भी shear force वैसे shear force को मैं explain कर दूँ आपको कुछ नहीं है shear force क्या है force का ही component है अगर कोई पूछ था है तो क्या वोलेंगी shear forces force का ही component है जो क्या है fluid के surface पर अब surface का यह fluid है तो यह fluid का surface का होगा यह उपर ठीक है यह क्या है यहाँ पर यह तो हमारा ground है मतलब जिसमें भरा हुआ होगा ठीक है नीचे का ठीक है इसमें यह माली जी यहाँ माली जी कोई यहाँ पर फिलो हो रहा है पानी का ठीक है फिलो हो रहा है फिलो मत मानिए भी रैस्ट में ठीक कैया थी करे समयूँ तो मैं क buna यहां पर यह इसका सर्फेस तो मेकावा आप फोर्स एक कंपोनेंट आ के आप फोर्स का यह कंपोनेंट यो खेंडू के सर्फेस sampling लगता है क्या बोलेंगे टैंजेंसली लगता है अभी टैंजेंसली कैसे लगेगा भी देखिए सर्फेस है यह हमारा सर्फेस और सर्फेस पर हमारा अगर पर्पेंडिकुलर फोर्स लगा दें यह तो इसको बोलते है नॉर्मल फोर्स क्या बोलते है नॉर्मल फोर्स और यह जो surface है इस पर tangentially मतलब अब ऐसे लगाएंगे तो कुछ आपको कम के लिए होगा मैं क्या करता हूँ एक इस पर ठीक है clear है तो यह है tangentially force clear तो कोई पूछता है तो आप क्या बताएंगे फिल्यूट के surface पर जो tangentially force लगता है उसको गोलते हैं shear force अब देखिए होता क्या है यहाँ पर यहाँ पर यह रेस्ट कंडिशन में किसमें रेस्ट में है और रेस्ट में है तो इसको मान लिजी ओ पॉइंट और इस पॉइंट को मान लिजी ए पॉइंट इस वाले को अब होगा क्या है इस force को मतलब tangential force लगाएंगे या shear force जब लगाएंगे ठीक है तो क्या होगा deformation हो जाएगा मतलब यह यहां से खिजक के यहां पहुंचाएगा यह प्लेट पर लगाने धक्का दे रहे हैं तो यहां वाला जो फ्लेट होगा वो कुछ ऐसे से ले लेगा पहले ऐसे था अब वो ऐसे हो जाएगा ठीक है तो यहां क्या होगा यह एंगुलर डिफॉर्मेशन आएगा क्या आएगा यह एंगुलर डिफॉर्मेशन याणि है ठीटा एंगल पर यह डिफॉर्म हो जाएगा ठीक है तो अब यह सिर फोर्स लगता था तो कौनसी स्ट्रेंड यहां पर डबलब होगी क्लेव तो इसमें बहुत जादर detail में आगे जाएंगी मेरा यहां पर सिर्फ इतना ही समझाने का मतलब था कि shear force क्या है तो आप समझ लें shear force क्या है clear है अच्छा ठीक है और fluid को थोड़ा सा और accident कर लेते हैं fluids को क्या करते हैं ऐसे भी जान लेते हैं को कोई vessel है कोई क्या है container है इसमें हम क्या करें डाल दें किसी fluid को तो वह उस container या वह वैसल की ही safe ले लेता है यह भी property है अब बोलोगे sir water के case में तो चलो ठीक है अगर हम इसमें gas भरें gas भरें कोई तब क्या होगा तब तो वह इसकी safe नहीं लेगा वो तो भार निकल जाएगा भी कोई भी gas है वह बहार निकल जाएगी तो उस case में क्या करेंगे इस close vessel लेंगे ठीक है close container लेंगे अब इसमें flow करेंगे ठीक है इसमें fill करेंगे कोई gas तो इस container की safe ले लेगी ठीक है तो कहने का मतलब यह है जो fluid safe होते हैं उनकी कोई अपनी खुद की original safe नहीं होती है खुद की safe नहीं होते है वो किसी container में डालें वो उसकी safe ले लेती है जब कि solid क्या है वो अपनी खुद की safe रखते हैं ठीक है तो चलो देखिए matter जो है matter यहां पर class way क्या गया है team form आपने पढ़े होंगे solid, liquid, gas तो solid की study करने के लिए हमने solid mechanics पढ़ा liquid और gases की study करने के लिए हम पढ़ेंगे क्या fluid mechanics क्यों क्यों देखिए जो यह क्या है liquids क्या है flow कर पाते हैं तो क्या है fluid है gas flow कर पाती है paper for look कर पाता तो क्या है the fluids है Tha solid की study करने के लिए solid mechanics औरिण liquids और gases ती study करने के लिए deposit mechanics की study करते हैं ठीक है मने की behaviour कि लिक्विड और gases vapeurs के बह्यवल की लानने के लिए कि वैब invert काने के लिए क्या करेंगे मिस्टडी करेंगे फ्ल्यूड मेकानिक्स की ठीक है तो मैंटर को हम ऐसे भी हम क्लासिफाइब कर सकते हैं कि जो substance बहप आते हैं वो है fluid ठीक है वो matter वो matter की form जो बहप आती है वो क्या है fluid और जो नहीं बहप आती है वो होते हैं solid तो I hope यह समझे आया होगा आपको topic बहुत अच्छे सी आपको explain किया है ठीक है अगर आप के पास इसके regarding fluid के regarding कोई question है ठीक है तो comment box में जरूर type कीजिए ठीक है मैं आपको answer दे दूँगा thank you